हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। आप सभी का स्वागत है फिर से हमारे चैनल knowledge bhai ji पर। मैं हूं आपका दोस्त amit kumar, लेकर आया हूं आपके लिए एक और न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो लॉ से संबंधित। आज हम इस वीडियो के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जो कि आपके AIB के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल होने वाले हैं। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हमारा प्रश्न है जो संबंधित है फैक्ट्री एक्ट से, कि फैक्ट्री एक्ट के अंदर जो चाइल्ड वर्ड है उसका क्या मतलब है। क्या उसका मतलब वो पर्सन जो कि 15 साल की एज को कंप्लीट नहीं करता है, वो पर्सन जो 16 साल की एज को कंप्लीट नहीं करता है, वो पर्सन जो 17 साल की एज को कंप्लीट नहीं करता है, या फिर वो पर्सन जो 18 साल की एज को कंप्लीट नहीं करता है। तो यहाँ पर बताया गया है कि चाइल्ड का मतलब होता है वो व्यक्ति जो 15 साल की एज को कंप्लीट नहीं करता है। फैक्ट्री एक्ट के अनुसार उसे हम क्या कहते हैं, चाइल्ड कहते हैं। अब हम बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न के बारे में। अगला प्रश्न संबंधित है, इसे काफ़ी बार पूछा गया है, उम्मीद है कि इसे आगे भी पूछा जा सकता है। ये संबंधित है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट से। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट के सेक्शन 66A के अनुसार किस केस में इसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल हेल्ड किया गया था? तो इसका आंसर है हमारा ये वाला थर्ड आंसर है, Shreya Singhal versus Union of India के केस में यह कहा गया था कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट के सेक्शन 66A को अनकॉन्स्टिट्यूशनल हेल्ड कर दिया गया था Shreya Singhal versus Union of India के बारे में। ये केस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार पूछा भी जा चुका है, जुडिशरी पर्पस के लिए भी इसे पूछा गया है और AIB के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में भी आपको देखने को मिलता है। अब हम बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न के बारे में जो संबंधित है आर्बिट्रेशन से, कि आर्बिट्रेशन और कंसिलेशन एक्ट के सेक्शन 7(4) में यह बताया गया है कि आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट रिटर्न में हो अगर वो कंसिस्ट करे, वो शामिल करे इन सभी चीज़ों को। कौन कौन सी चीज़ों को? सबसे पहले पॉइंट में बात की गई है कि पार्टी के द्वारा वो जो डॉक्यूमेंट है वो साइन किया जाना चाहिए। दूसरी चीज़ है कि जो क्लेम की स्टेटमेंट है एक्सचेंज की या फिर डिफेंस है एग्रीमेंट के एग्जिस्टेंस में, वो एक पार्टी के द्वारा आरोप लगाया जाता है और दूसरी पार्टी उसको डिनाई नहीं करती है, या किसी भी तरह की कम्युनिकेशन एक्सचेंज की गई है किसी लेटर के द्वारा या कोई अदर टेली कम्युनिकेशन है और जो कि प्रोवाइड करता है उस एग्रीमेंट के रिकॉर्ड को। तो आर्बिट्रेशन और कंसिलेशन एक्ट के सेक्शन 7(4) में आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट इन तीनों चीजों को शामिल करता है, इसलिए हमारा आंसर क्या होगा? All of the above. अब हम बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न के बारे में। अगला प्रश्न संबंधित है हमारा CRPC से, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 1973 से। तो इसमें यह पूछा गया है कि सेक्शन 265A से लेकर 265L तक के जो CPC के CRPC के प्रोविज़न है वो किस बारे में डील करते हैं। क्या वो डील करते हैं अनलॉफुल असेंबली के बारे में, अरेस्ट विदाउट वारंट के बारे में, सर्च और सीज के बारे में, या फिर प्ली बार्गेनिंग के बारे में। तो ये जो सेक्शन है वो बात करते हैं सर्च और सीज के बारे में। इसका आंसर है सर्च और सीज। अब हम बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न के बारे में जो कि रिलेटेड है हमारा CRPC से। यहाँ पर पूछा गया है कि कौन सा सेक्शन है CRPC का जो कि हमें क्या बताता है कि जो हैबिचुअल ऑफेंडर है उनसे गुड बिहेवियर यानी कि एक तरीके से अच्छे व्यवहार के लिए सिक्योरिटी सुरक्षा से संबंधित है कि किस सेक्शन में ऐसा बताया गया है। तो सेक्शन 109 में बताया गया है, सेक्शन 110 में बताया गया है, सेक्शन 111 में, या इनमें से कोई भी सेक्शन नहीं है जो यहाँ पर लिखी गई है। तो ये बात करता है सेक्शन 110 के अंतर्गत यह बताया गया है कि जो हैबिचुअल ऑफेंडर है वो अपने अच्छे व्यवहार के लिए सुरक्षा की कार्रवाई से संबंधित है, सेक्शन 110 CRPC का। अब हम बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न के बारे में जो कि एक स्टेटमेंट दी गई है, ये एक तरीके से डेफिनेशन दी गई है इन सभी में से किसी एक की। तो किसे, अगर हम इसको डेफिनेशन को पढ़ते हैं तो हमें पता चल जाएगा ये किस बारे में बात करता है। सबसे पहले इस स्टेटमेंट को पढ़ते हैं। A delivers a good by one person to another person for some purpose upon a contract, यानी कि ए और बी के बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ, उनकी जो भी टर्म और कंडीशंस थी उससे रिलेटेड उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट किया, एक गुड की डिलीवरी की गई एक व्यक्ति के द्वारा, दूसरे व्यक्ति ने उसको क्या किया, ले लिया। अब पर्पस पूरा होने के बाद वो जो गुड ली गई थी उसे वापस से दोबारा से उस ए व्यक्ति को दे दिया गया और यहाँ पर प्रोसेस इस तरीके से कंप्लीट हो जाता है। तो इसे हम क्या कहेंगे, क्या हम इसे बेलमेंट कहेंगे, एजेंसी कहेंगे, सिक्योरिटी कहेंगे या गारंटी कहेंगे? इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल मैं आपको एक और आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूं ताकि आपको ये स्टेटमेंट बहुत अच्छे से समझ में आ जाए।
आप जैसे कि ए एक व्यक्ति होता है जो कि बी व्यक्ति से कॉन्ट्रैक्ट करता है कि मैं अपने सामान को, ये कुछ सामान है कि ये तुम अपने इस वेयरहाउस के अंदर स्टोर कर लो। स्टोर करने के लिए ए व्यक्ति बी व्यक्ति से ये कहता है कि तुम इसे स्टोर करो, समय समय पर इसे साफ करते रहना, इसके लिए मैं तुम्हें पैसे दे दूंगा। तो ये एक एग्रीमेंट होता है ए और बी के बीच में। कुछ समय के बाद जब एग्रीमेंट की टेन्योर ख़त्म हो जाती है तो बी क्या करता है, इसको वापस अपनी जो इन्होंने गुड दी थी ए व्यक्ति ने, वो इसे वापस लौटा देता है और वो इसके लिए उसको पे कर देता है। तो सेम यहाँ पर यही स्टेटमेंट रिलेटेड है इस आज की स्टेटमेंट से, और इसे हम क्या कहेंगे, इसे हम कहेंगे बेलमेंट। तो बेलमेंट की बात कर रहा है ये। अब हम बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न के बारे में जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ पर क्या कहा गया है कि संविधान का, कॉन्स्टिट्यूशन का कौन सा आर्टिकल है जो बात करता है कि पार्लियामेंट कानून द्वारा जो एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल है उसकी स्थापना किस अनुच्छेद के अनुसार, किस अनुच्छेद के तहत, किस आर्टिकल के तहत की जा सकती है। आर्टिकल 323 बी इस बारे में बात करता है, आर्टिकल 323 ए इस बारे में बात करता है, या आर्टिकल 323 या इन सभी में से कोई भी नहीं है। तो इसके बारे में बात करता है हमारा संविधान का अनुच्छेद 323 ए। अब हम बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न से। अगला प्रश्न संबंधित है हमारा हिंदू मैरिज एक्ट से। यहाँ पर बात की गई है कि हिंदू मैरिज एक्ट का सेक्शन 25 किस बारे में बात करता है। क्या वो चाइल्ड की कस्टडी के बारे में बात करता है, परमानेंट एलिमनी और मेंटेनेंस के बारे में बात करता है, मेंटेनेंस पेंडेंट्री लाइट के बारे में बात करता है, या फिर मैट्रिमोनियल प्रॉपर्टी के डिवीज़न के बारे में, उसके बंटवारे के बारे में बात करता है। अगर आपने सेक्शन 25 को पढ़ा होगा तो वहाँ पर आपको ये पता चल जाएगा। तो मैं आपको बता देता हूँ, ये बात करता है परमानेंट एलिमनी और मेंटेनेंस के बारे में। अब हम बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न के बारे में। अगला प्रश्न संबंधित है हमारा सीपीसी से, यानी कि सिविल प्रोसीजर कोड से। अब यहाँ पर बात की गई है कि नीचे दिए गए किस ऑर्डर के अंतर्गत बात की गई है कि डिफेंडेंट के ऊपर जब समन की सर्विस होती है, सब्स्टिट्यूटेड समन ऑफ सर्विसिंग, Summon of servicing by the upon the defendant. तो कौन सा ऑर्डर है जो कि बात करता है सीपीसी में इसके बारे में? क्या ऑर्डर 5 रूल 19A बात करता है, ऑर्डर 5 रूल 19 बात करता है, ऑर्डर 5 रूल 20 बात करता है, या ऑर्डर 5 रूल 21 बात करता है? तो ये क्वेश्चन मैं आप सभी के लिए छोड़ रहा हूं, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए सीपीसी का कौन सा ऐसा ऑर्डर है जो बात करता है डिफेंडेंट के ऊपर सम्मन की सर्विसेज के बारे में। अब हम बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न के बारे में। हमारा अगला प्रश्न संबंधित है इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट से। इसके अंदर जो इन्वायरमेंटल पोल्यूटेंट है उसका क्या मतलब होता है, किसे हम कहेंगे इन्वायरमेंटल पोल्यूटेंट? सबसे पहला पॉइंट बात करता है कि कोई भी सॉलिड, कोई लिक्विड, कोई गैसियस सब्सटेंस जो प्रेजेंट है और वो हेल्पफुल है इन्वायरमेंट के लिए। दूसरा है हमारा कि कोई भी केवल गैसियस सब्सटेंस जो कि प्रेजेंट है और वो किसके लिए, इन्वायरमेंट के लिए इंजूरियस है। तीसरा पॉइंट है हमारा कि कोई भी सब्सटेंस जो सॉलिड भी है, लिक्विड भी है, गैसियस भी है और वो प्रेजेंट है और वो इंजूरियस है किसके लिए, हमारे इन्वायरमेंट के लिए। नेक्स्ट पॉइंट बात करता है कोई भी सॉलिड और लिक्विड जो कि प्रेजेंट है और वो इंजूरियस है इन्वायरमेंट के लिए। तो आपके अनुसार किसे कहेंगे इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंदर इन्वायरमेंटल पोल्यूटेंट के बारे में किसे कहेंगे, किसका ये मतलब है? तो इनकी इस चीज़ के अंदर तीनों चीज़ों को शामिल किया जाएगा, सॉलिड को भी शामिल किया जाएगा, कोई भी सॉलिड सब्सटेंस हुआ, कोई भी लिक्विड सब्सटेंस हुआ, कोई भी गैसियस सब्सटेंस हुआ, वो प्रेजेंट है और साथ ही वो हमारे इन्वायरमेंट को क्या कर रहा है, इंजरी पहुंचा रहा है, इंजूरियस कर रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इन्वायरमेंटल पोल्यूटेंट का मतलब हो गया हमारा थर्ड वाला पॉइंट। अब हम बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न के बारे में। अगला प्रश्न जो है वो संबंधित है हमारे किससे, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से। यहाँ पर बात की गई है कि इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के किस सेक्शन के अंदर इंडेमनिटी कॉन्ट्रैक्ट के बारे में बात की गई है। तो सबसे पहला हमारा पॉइंट है सेक्शन 167 में बात की गई है, 128 में बात की गई है। यहाँ पर ये मिसमैच हो गया है, यहाँ पर आप लिख लीजिए 125 में बात की गई है या फिर नॉन ऑफ the above. तो आपके अनुसार इसका क्या जवाब हो सकता है? तो सेक्शन 125 जो है वो बात करता है इंडेमनिटी कॉन्ट्रैक्ट के बारे में या नहीं करता? आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए जो मैंने यहाँ पर आंसर लिखा है क्या वो सही है या गलत है। मैं यहाँ पर देखना चाहता हूँ कि मैंने जो यहाँ पर आंसर लिखा है वो सही है या गलत है। अगर गलत होता है तो कमेंट कीजिए, सही होता है तो भी आप हमें कमेंट ज़रूर कीजिए। अब हम बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न के बारे में। हमारा अगला प्रश्न संबंधित है सीआरपीसी से कि सीआरपीसी के किस सेक्शन में बताया गया है कि जो एब्सकॉन्डेड है, एब्सकॉन्डेड पर्सन को कहते हैं हम भगोड़ा व्यक्ति है जो भाग गया है, उस व्यक्ति की प्रॉपर्टी के अटैचमेंट के बारे में किस सेक्शन के अंतर्गत बताया गया है सीआरपीसी में, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के अंदर। सेक्शन 83 इस बारे में बात करता है, सेक्शन 81 इस बारे में बात करता है, सेक्शन 85 और 84। तो सेक्शन 83 जो है वो इस बारे में बात करता है कि कोई भी एब्सकॉन्डेड पर्सन है उस पर्सन की प्रॉपर्टी को अटैच किया जा सकता है सीआरपीसी के सेक्शन 83 के अनुसार। अब हम बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न के बारे में। अगला प्रश्न संबंधित है हमारा सीआरपीसी से, यानी कि क्रिमिनल प्रोसीजर कोड से। तो कौन सा सेक्शन है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड का जहां पर यह बताया गया है कि किसी एक्यूज्ड की प्रेजेंस जो है उसमें छूट दी जा सकती है मजिस्ट्रेट के द्वारा, जिसके संबंधित एक एप्लीकेशन भी होती है, यानी कि किसी पार्टी का अगर कोई जो एक्यूज्ड है वो प्रेजेंट नहीं हो पाया किसी कारण से, तो वहाँ पर एक एग्जेम्पशन एप्लीकेशन जो है कोर्ट के समक्ष प्रेजेंट की जाती है कि हाँ भाई आज जो ये एक्यूज्ड व्यक्ति है, मेरा जो मुवक्किल है ये आज नहीं आ पाएगा, मेरा क्लाइंट आज नहीं आ पाएगा क्योंकि वो कहीं बाहर गया है, उसकी तबीयत खराब है किसी भी कारण से। तो कौन सा सेक्शन है सीआरपीसी में जिसके अनुसार मजिस्ट्रेट उसकी पर्सनल अटेंडेंस के लिए उसे छूट दे सकती है? तो सेक्शन 202 में ये बताया गया है, सेक्शन 205 इस बारे में बात करती है, सेक्शन 203 इस बारे में बात करती है, सेक्शन 204 इस बारे में बात करती है। अगर आपने सीपीसी का सेक्शन 205 पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि सेक्शन 205 में यह लिखा गया है कि मजिस्ट्रेट के पास पावर है कि वो उसके पर्सनल अटेंडेंस के लिए उसे छूट दे सकती है, उसकी पर्सनल अटेंडेंस बाय एप्लीकेशन उसे एक्सेप्ट कर सकती है कि वो आज नहीं आएगा।
अब हम बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न के बारे में जो संबंधित है हमारा इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से, कि किस सेक्शन के अंदर, काफ़ी इजी क्वेश्चन है। आपने अगर कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पढ़ा है, क्योंकि आप एलएलबी पास कर चुके हैं, आप एलएलबी पास करने के बाद ही एआईबी का एग्ज़ाम देते हैं, तो आपको ये जो है इसका आंसर आपको ज़रूर पता होगा। ये भी मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए किस सेक्शन के अंदर जो है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के अंदर कॉन्ट्रैक्ट की डेफिनेशन दी गई है। अब हम बात करते हैं एक और इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के संबंधित प्रश्न के बारे में कि एग्रीमेंट किसे कहेंगे, एग्रीमेंट कब बनेगा, कि एक प्रोमिस है, ये सेट ऑफ प्रोमिस है जो कि फॉर्म किया गया है एक दूसरे के साथ, या फिर वो लॉ के द्वारा एनफोर्सिएबल है तब वो एग्रीमेंट होगा, या लॉ के द्वारा एनफोर्सिएबल नहीं है तब होगा, या वो एनफोर्सिएबल कॉन्ट्रैक्ट है तो तब उसे हम एग्रीमेंट कहेंगे। तो इसका हमारा आंसर है, फर्स्ट आंसर है कि a promise, a set of promise form consignation to each other is called agreement। यहाँ पर ये क्या बन जाएगा, हमारा एग्रीमेंट बन जाएगा। अब हम बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न के बारे में जो संबंधित है हमारा सीपीसी से, सिविल प्रोसीजर कोड से, कि किस सेक्शन, किस ऑर्डर के अंदर जो है इंडिजेंट पर्सन सूट के बारे में बताया गया है। जब आपने एलएलबी की थी तो काफ़ी बार प्रीवियस ईयर में भी पूछा गया है कि इंडिजेंट पर्सन कौन होता है, ये लॉन्ग में भी आपसे पूछा जाता है इंडिजेंट पर्सन के बारे में बताइए। तो अगर आपने इस प्रश्न को पढ़ा होगा तो आपको इसका आंसर जरूर पता होगा। तो ऑर्डर 32 इस बारे में बात करता है, ऑर्डर 33 इस बारे में बात करता है, ऑर्डर 34 इस बारे में बात करता है, या फिर ऑर्डर 31। तो ऑर्डर 33 के अंतर्गत इंडिजेंट पर्सन के शूट के बारे में बताया गया है। इंडिजेंट पर्सन वो व्यक्ति होता है जो अपनी लिटिगेशन की फीस को देने में सक्षम नहीं होता। तो आज की वीडियो में इतने ही प्रश्न हैं, फिर मैं आपके लिए लेकर आऊँगा कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगे।